Hello students, it's your English worksheet number 48 for class 10th scheduled to be done on 28th October 2020. बेटा आपकी क्योंकि ऑटम ब्रेक हुई थी इसलिए ये जो आपका है वर्कशीट ये आपको अब ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर 2020 को करनी है, जिसमें आप सबको क्या करना है, read the preamble of the constitution of India. जो आपने प्रस्तावना अभी जब हमने हमारे संविधान को 50 वर्ष हुए 2019 में, क्योंकि 1949 26 नवंबर को ये तैयार हुआ था, तो उस जब 50 वर्ष होने वाले थे हमने इसे मनाया पिछले वर्ष। और देखिए अब हम फिर से इसको एक बार दोहरा रहे हैं। आपकी बुक्स में हमेशा ये बेटा फर्स्ट पेजेस में ये होता है, तो you would have come across preamble in your text books, आपकी टेक्स्ट बुक्स में होता है, जिसमें justice, liberty, equality, fraternity are four pillars of democratic India. हमारे गणतंत्र, हमारे गणराज्य, हमारे इंडिया के लिए चार जो उसके पिलर हैं जिस, जिस पर ये टिका हुआ है हमारी डेमोक्रेसी, वो हैं जस्टिस, न्याय, फ्रीडम यानी कि लिबर्टी को बोलते हैं फ्रीडम, इक्वालिटी के सभी समान हैं, और फ्रेटर्निटी सब लोग मिलकर ब्रदरहुड के साथ सब एक साथ रहते हैं, और जो पावर्स हैं वो बटी हुई हैं अलग-अलग लेवल्स पर। तो आप देखिए ये किसकी फ़ोटो है, father of our constitution doctor Bhimrao Ambedkar, जो संविधान सभा के हेड थे। उसके बाद यहाँ देखिए बेटा आगे है, the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign democratic republic and to secure to all its citizens. तो यहाँ जो हमें हमारा जो CONSTITUTION है वो हमें राइट देता है, ये सिटीजन्स को क्या जो हमें क्या दिया जा रहा है इस टाइम पे, पीपल ऑफ इंडिया को जस्टिस, हमें जस्टिस न्याय मिलेगा, हम सबके लिए हम हमें न्याय दिया गया संविधान के द्वारा, CONSTITUTION के द्वारा, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल। उसके साथ साथ देखिए बेटा लिबर्टी, लिबर्टी कैसी, कैसी फ्रीडम, लिबर्टी ऑफ थॉट, कुछ भी सोचने की, कुछ कहने की, बिलीफ, किसी पे विश्वास, फेथ या वर्शिप, किसी भी भगवान की, किसी भी गॉड को मानने की, वर्शिप करने की, उनकी पूजा करने की हमें आज़ादी मिली। इक्वालिटी ऑफ स्टेटस, इक्वालिटी यानी कि सब बराबर हैं, equality of status and opportunity, हमें समान अवसर और साथ ही साथ प्रमोट अमंग देम ऑल। जैसे अब आप कहते हो जेंडर इक्वालिटी, वहाँ पर लड़के और लड़की के बीच में जो भेदभाव है उसे इनइक्वालिटी को हटाने की बात होती है, लेकिन यहाँ सभी लोगों के बीच में बेटा बात हो रही है कि सभी समान हैं, संविधान के समक्ष सभी समान हैं।
Assuring dignity of the individual and unity of the nation. यहाँ पर डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल का अर्थ क्या है? डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल होती है रिस्पेक्ट फॉर एवरी इंडिविजुअल, और उसके साथ साथ हम सब एक हैं, हम सब एक जो एक है वो जो हमारा वर्ड है, हम सब एक हैं, हमें यही संदेश, फ्रेटर्निटी यही संदेश देता है, ब्रदरहुड। तो हमारा जो न्यू यूनिटी है वो भी हमें ये गाइडलाइंस, ये अपॉर्चुनिटी हमें कहाँ से दी गई? हमें प्रियम्बल से मिल, हमारे CONSTITUTION से मिलती है, जो उसकी प्रस्तावना है प्रियम्बल। ये आप सब बच्चों को बताने के लिए ही, समझाने के लिए ही बुक्स में लग, आगे फ्रंट पेजेस में होती है। In our constituent assembly this twenty six day of November, मैंने अभी आपको बताया था कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये बन के तैयार हुआ, इसे माना गया, इसे ल-, और जबकि इसे लागू कब किया गया था बेटा, अगर आपसे पूछे तो होता है 26 जनवरी 1950। तभी हम उस दिन से इसको गणतंत्र दिवस यानी कि रिपब्लिक डे के फॉर्म में मनाते हैं और इसे लिया गया। Enact to give ourselves this constitution, और हम सबने उस दिन ये शपथ ली कि हम सब अपने CONSTITUTION को फॉलो करेंगे, इसकी रिस्पेक्ट करेंगे। तो देखिए बेटा, आज हमें इस वर्कशीट में करना क्या है। तो signature of the artist bear Rama Manohar Sinha as Ram, ये आपको दिखाया गया है कि इसमें यहाँ पे जो आर्टिस्ट है उसके साइन है। अब यहाँ देखिए, select any one of these four principles. हमें जो आज काम करना है वो करना है कि हमें इन चार प्रिंसिपल कौन से, इक्वालिटी, liberty और फ्रेटर्निटी, ये जो आपके ये देखिए ये चार प्रिंसिपल हैं, जस्टिस, तो आप इनमें से किसी पर भी ऐसा क-, एक पैराग्राफ, आपको शॉर्ट पैराग्राफ लिखना है, आप किसी पे भी लिख सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो आपके लिए सबसे आसान हो सकता है वो मुझे लगा liberty सबसे इजी और अंडरस्टैंड कर पाएँगे सभी बच्चे, तो मैंने उस पर लिखा है। देखिए ये एक एग्जाम्पल है, आप दूसरा भी कोई लिख सकते हैं, आप जो चाहें उसको फॉर्म कर सकते हैं। अब देखिए इम्पोर्टेंस ऑफ liberty, यहाँ पे जो फोर principles हैं सभी इम्पोर्टेंट हैं, लेकिन हमने किसी एक प्रिंसिपल पर लिखना था, तो यहाँ हमने लिख-, मैंने जो लिखा है वो लिखा है importance of liberty. All the four principle are important and integral part of Indian constitution. जो चारों ही प्रिंसिपल हैं वो बहुत महत्वपूर्ण हैं और सब एक दूसरे का अभिन्न अंग है, इंटीग्रल पार्ट ऑफ CONSTITUTION है, मिलकर हमारे संविधान को बना रहे हैं। आउट ऑफ फोर principles, और इन चार में से I would like to express my views on the importance of liberty और फ्रीडम। और जैसे कि मैंने ये किया कि मैंने चार में से जो चाहा, आप शुरू की लाइन और ये सेंटेंस यूज़ कर सकते हैं, आप कोई भी प्रिंसिपल ले सकते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ क्या होगा, आप इम्पोर्टेंस ऑफ liberty की जगह आप लिख देंगे जस्टिस या इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी, जो आपको अच्छा लगता है। liberty पर करना इजी है, आप इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हैं। थॉट जो आपकी थॉट्स हैं, आपके सेंटेंसेस हैं, बहुत इजीली अरेंज हो सकते हैं, आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप किसी भी प्रिंसिपल पर कर सकते हैं, आप शुरू की सारी लाइंस लिख सकते हैं और यहाँ पर सिर्फ आप इम्पोर्टेंस ऑफ, यहाँ पर आप अपना प्रिंसिपल जो चाहते हैं, जो आप लाइक करते हैं, जिसके बारे में लिखना, आप वो लिख सकते हैं। देखिए इससे आगे, एवरी ऑर्गेनिज्म वांट्स फ्रीडम, हर जीव को आज़ादी चाहिए रहने की, Enjoy करने की, and work, to live, enjoy and work. It provides the right to freedom of speech. अब हमें जो liberty मिली है, जो हमें आज़ादी मिली हुई है, वो हमें क्या-क्या दे रही है? ये हमें ये अधिकार दे रही है जो हमें संविधान में ये दिया गया, उस आज़ादी, उस liberty से मुझे हमें राइट मिला to speech, freedom of speech, कुछ भी कह सकते हैं हम, एक्सप्रेस कर सकते हैं अपनी बात को जो हम सोचते हैं। राइट टू फॉर्म एसोसिएशंस, कोई भी हम अपने ग्रुप्स बना सकते हैं। राइट टू मूव फ्रीली, कहीं भी हम आराम से जा सकते हैं बिना किसी रोक टोक के। Reside in any part of the country, हम अपने देश के किसी भी पार्ट में जाकर रह सकते हैं। Right to practice any profession, कोई भी कार्य कर सकते हैं, ऑक्यूपेशन और बिजनेस। बेटा इनमें डिफरेंस क्या है कि किसी के लिए क्वालिफिकेशन चाहिए, किसी के लिए आपका अलग-अलग तरह के काम हैं, किसी के लिए स्किल्ड होना ज़रूरी है, या आप अपना बिजनेस, आप जो भी काम करके अपनी आजीविका को, अपने लिवलीहुड को कमाना चाहें आप कमा सकते हैं। यहाँ पे आपको पूरी फ्रीडम है इंडिया में। Every person has the right to practice, profess and propagate the religion of their choice. हर व्यक्ति को यह अधिकार मिला है कि वो अपनी मर्जी का किसी भी धर्म को माने, उसे ओपनली मानना। प्रोफेस क्या मतलब है बेटा? ओपनली स्वीकार कर सकता है, उसे कोई मना नहीं है, वो अपनी मर्जी के धर्म, धर्म को माने, उसे आगे अपने ग्रुप में आगे प्रोपगेट करने के लिए जो वो करना चाहे वो कर सकता है। In our constitution citizen have all the above liberties. अब हमारे जो संविधान है इसमें हम सभी सिटीजन्स को ये सारी लिबर्टीज़ हैं। कौन सी? Liberty of thoughts, expression, belief और फेथ। तो हमें कुछ भी सोचने की, कुछ कहने की, अगर हम सही ढंग से, सहज ढंग से अपनी बात को रखें तो हम बहु-, हर जगह हमारी बात को माना जाएगा, हमारी बात को सुना जाएगा। अब देखिए, but we should maintain the dignity, हमें रिस्पेक्ट ज़रूर मेंटेन करनी है अपने CONSTITUTION की, अपनी हायरार्की की, अपने लोगों की। अब देखिए, इट हैज़ बिकम पॉसिबल, और ये सब पॉसिबल कैसे हो पाया? Only by the endless efforts of, ये सब पॉसिबल हो पाया जो हमारा ये CONSTITUTION है, या हम लोग जो आज फ्री हैं, हमारी जो liberty है, तो हम liberty पे लिख रहे हैं तो liberty का ही बोल रहे हैं कि possible by the endless efforts of our great freedom fighter.
जो हमारे क्रांतिकारी थे, जिन्होंने आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी, हु सेक्रीफाइड their lives, जिन्होंने अपने ज़िंदगी के बारे में नहीं सोचा, for attaining the freedom of our country, और हमारे देश की आज़ादी के लिए वो मर मिटे। नाउ अब क्या है बेटा, नाउ वी मस्ट रिस्पेक्ट. अब जब देखिए हमें आज़ादी मिल गई, लेकिन आज हमें उस आज़ादी को मेंटेन रखना है, उसको रिस्पेक्ट करना है, उस और respect and maintain it properly, उसे प्रॉपरली मेंटेन करना है, उस आज़ादी का गलत बेनिफिट नहीं उठाना है। We must take care of our rights, हमें अपने राइट्स का ध्यान रखना है, एज वेल एज रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और ड्यूटीज़, उसके साथ साथ जो हमारी जिम्मेदारियां हैं, जो हमारे फ़र्ज़ हैं, हमें वो भी पूरे करने हैं और उसका भी साथ के साथ ध्यान रखना है। टू कंट्रीब्यूट, और हमने अपना योगदान देना है, to contribute towards the progress of our nation. तो बेटा इस तरह से आपकी जो वर्कशीट है, जो उसमें जो प्रिंसिपल के लिए पैराग्राफ लिखना था, ये कंप्लीट होता है। हमने अपने नेशन की प्रोग्रेस के लिए कंट्रीब्यूट करना है और आप सभी ने अभी क्या कंट्रीब्यूशन, सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को फॉलो करिए, जो मोस्ट वांटेड है इस समय में कि आपको मास्क का यूज़ करना है। Today's messages keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। हमें छः फीट अपने जो शारीरिक दूरी है वो छः फीट और दो गज ज़मीन, कहते हैं ना, दो गज की दूरी या छः फीट की दूरी मेंटेन करनी है। उसके साथ साथ मास्क का इस्तेमाल करना है और बेटा फ्रिक्वेंटली अपने हैंड वॉश करने हैं सोप और वाटर से। और I hope कि आप सब बच्चे ये गाइडलाइंस अच्छे से फॉलो कर रहे हैं और आपको अपने सभी फ्रेंड्स, रिलेटिव्स और सबको मोटिवेट करना है। आप जिनको भी जानते हैं, अगर आप देखते हैं उन्होंने मास्क नहीं पहन रखा है तो आपको उनको टोकना है। कहते हैं ना, अब हम टोकेंगे तभी तो हम कोरोना को रोकेंगे, जब हम टोकेंगे। तो आप सभी को ये समझाइए, ये गाइडलाइंस फॉलो करने के लिए प्रेरित करिए ताकि हम जल्द से जल्द कोरोना वायरस को ख़त्म कर सकें, कोविड नाइन्टीन को फैलने से रोक सकें। और सभी बच्चे इसी तरह से बेटा समय पर काम करिए, भेजिए और अच्छे से सा, साथ के साथ उसका प्रैक्टिस भी करिए। So keep learning, enjoy your learning, stay healthy and blessed, be connected. Thank you, have a nice day.